इंटरनेट पर रोजना हजारों की तादात में तस्वीर अपलोड होती है खुपसूरत कमाल की और नई और पुरानी इन में से कुछ तस्वीर अपने अंदर कुछ ऐसे खुपनाक राज सुमाई हुई होती है जिनकी पहचान कभी कबार नामुंकिन मालुम पड़ती है एसे चंद तस्वीर आपके सामने पेस है क्या आप इनके पीछे का राज मालुम कर पाएंगे तो जानने के लिए वीडियो को आखरे तक बने रहे मैं हूँ आपका दोस्त और आप देख रहे है दे मायम लेस्ट भुनिया सर्प्राइज गेस्ट फुटेज में दिखाई देने वाली ओरत एक खातून है और चोराण में वरस की उमर में भी अपनी जिन्द की आराम से गुजार रही है लेकिन देखने में हम इसको ओल्ड एज वाली महिला बता सकते हैं 1997 में एक रोज इसकी बेटी और दो हीती इन से मुलाकात करने पहुची और एक दूसरे के साथ काफी ज़्यादा वक्त गुजारा दिखाई देने वाली तस्वीर भी उसी दोरान केमरे में केद की गई उस दोर में मॉबाइल फोन में केमरा मौजूद नहीं था और तस्वीर उतारने के बाद डेवलिपिंग के लिए बेज दी जाती थी तस्वीर उन्हें मिलने पर भी कही सालों तक इसमें कोई भी हैरान कर देने वाली बात नजर नहीं आई लेकिन बाद में एक रोज किसी के बताने पर उन्होंने गोर किया कि नानी के पीछे कोई खड़ा था मा बेटी के मुताबिक तस्वीर बनाते हूँ वक्त वहाँ पर उनके अलावा कोई नहीं था उन्होंने बयान किया कि वो इस सक्स को जानते है फोटेज में दिखाई देने वाला सक्स लड़की के नाना थे जो कुछ समय पहले ही इस दुनिया को छोड़ कर जा चुके थे क्या दोस्तों मौत के बाद अपने परिवार के खुशियों में सामिल होना मुम्किन है इस फोटेज को देखने के बाद लड़की और उसकी मा ऐसा महसूस करने लगी जैसे आज भी उसके नाना उसके साथ है देगी द्रिंग इंसान अपनी जिन्दिकी में कई बार इकटे हुआ करते है जैसे साधी, सगाई या फिर जनाजे अकसर लोगों की बीड़ देखने को मिलती है लेकिन कभी कबार लोगों की यही बीड़ हिरान और खोप में डालने वाली नजर आती है एक जामपल के तोर पर इसी तस्वीर को ही ले ली जिए तस्वीर की असल पहचान तो मालुम नहीं की जा सकी फुटेज में सबसे गोर करने वाली बात ये है कि ये लोग कौन है और किस मकसद के तहत यहां पर जमा हुए है फुटेज में सो से ज़्यादा लोग मजहबी लिवाज में इकटे हुए है इनकी चमकती आँखी तस्वीर को खोपनाक रंग देती है साधरन माने तो रोस्नी से इसा नजरा पेदा हो सकता है लेकिन क्या आपने कभी इतनी बड़ी तादात में लोगों की आँखों को यूच चमकती है देखी है कुछ लोगों का मानना है कि ये रोस्नी का परिणाम नहीं बलकि इनकी आँखे ही रोस्नी का जरिया मालुम होती है जिससे इस तस्वीर की पहचान करना कापी खोपनाक लगता है एक गोश्ट एट दे वेडिंग सादी की मोकी पर सबसे ज़्यदा फोटोग्राफी देखने को मिलती है खुस रंग कपड़े पहने हाट साक्स अपनी तस्वीर बनाने में आगे रहता है लेकिन ऐसे ही मोकों पर कभी कबार कुछ अंजान और अंदे के महमान भी नजर आ जाते है दिखाई देने वाली तस्वीर इसके बहतरीन मिसाल है दोस्तो तस्वीर में एक धुंदले साई को इनसानी सकल में जुखे देखा जा सकता है कुछ लोग इसे सिगरेट या सिगार से निकला दुमा बताते है लेकिन इसका इस तरह बिल्कुल इनसानी रूप ले लेना किसी रूहानी ताकत का सबोत भी बन सकता है दुलहा दुलन के कई दोश और महमानों ने इसे साब तोर पर देखा जिनों ने इसे रूहानी ताकत का नाम दिया और अपलोडर भी इसे यही मानता है पिक्चर्स ओन मॉम्स हाउस दोस्तो इस चोड़े ने अपने सगाई की दिन को यादगार बनाने के लिए कुछ तस्विर केमरे में केद करवाई लेकिन बाद में लड़के की माने महसूस किया कि एक तस्विर में कुछ गेर मामूली और खोपनाक साया भी केद हो गया लड़के ने बयान किया की तस्विर देखते हुआ जैसे ही ये तस्विर उनके सामने आई तो मा का चेहरा खोप से लाल पड़ गया खिड़की के बाहर खड़े इस अंजान साय की पहचान नहीं की जा सकी क्योंकि उस दिन गहर पर उनके सिवा कोई और मोजूद नहीं था और किसी अंजान के वहां मोजूद होने का कोई चांस नहीं बनता तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही हमें उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंदाया होगा इस वीडियो को लाइक सेट जरूर करें हमारी चैनल पर नए है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब की बिना कहीं मत जाएए वीडियो देखने के लिए दन्यवाल और अंतमी जे हिंदू दूआ है